नमस्कार मित्रो आज लाल किताब के चमतकारिक टोटकों में आज मैं एक बिसेश टोटका लेके आया हूँ जिससे की दामपत्य जीवन में बहुत बिग्नबाधा उत्पन हो जाती है जिन इस्तरियों को बहुत क्रोध आता है बहुत ज़्यादा गुसा आता है बात बात में बहुत ज़्यादा चेचिडी हो जाती है और जो गुसे से पागल हो जाती है बातों को नहीं सुनती है उनके लिए ये टोटका है कि उनके जीवन में सांती कैसे हो बहुत महत्त पुरण चीज है और इसे आप लोग निश्चित रूप से सेर करिएगा क्योंकि आपका एक सेर किसी भी व्यक्ति के जीवन में खुसाली ले आ सकता है रभीवार शोमवार गुरुवार वा सुक्रवार के दिन उस इस्त्री से बोले कि सफेद वस्त्र पहने और पहनने के बाद वो जब निकाल के रख दे तब उसको आपको ले लेना है उसमें एक मुठी में जो तोड़ा सा गुड रख देना है मुठी में थोड़ा सा गुड रखें ले करके गुड उस सफेद कपड़े पे रख दें और तांबे का सिक्का ना मिले तो तांबे को सिक्के नुमा काट लें और काट करके सिक्का रख दें और थोड़ा सा गेहू बांध करके रख दें और कुछ समय के लिए उस सफेद कपड़े को एक हपते तक के लिए पती अपने शोने वाले अर्था सिरहने रखे पत्नी को पता ना चले या एक दिन भी रख सके तो वो रख करके उसे फिर ले जा करके किसी भी योग्य महिला को दान कर दे योग्य का मतलब हुआ कि जो उसे ले सके उसमें बंधा हुआ हो और वो कोई इस्तरी दूसरी इस्तरी ले ले तो निश्चित रूप से उसकी पत्नी के जीवन से चीश्चिडापन धीरे धीरे समापत होगा यह वीडियो आप लोग जरूर शेयर करिएगा क्योंकि निश्चित रूप से अगर पत्नी खुसहाल है तब ही ब्यप्ति खुसहाल हो सकता ऐसा कहा जाता है कि जिसकी पत्नी अच्छी है उसकी लाइप बहुत अच्छी हो जाती है तो यह योग सिद्धांत आपके लिए लेके आया हूँ लाल किताब के माद्यम से आप लोग फटा-फट फेयर करें ताकि बहुत सारी लोगों के पास तक ये सिद्धांत बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार